आप प्रेग्नेंट हैं, प्रेग्नेंट में बहुत सारा उतार चढ़ाव आता है और फ्रेंड्स प्रेग्नेंट जो महिलाएं होती हैं उनको काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होती है कि क्या चीज़ खाएं क्या चीज़ नहीं खाएं। उसी में से है, अब तो गर्मियां आ गई हैं, गर्मियों में क्या आप तरबूज का वाटरमेलन बहुत ज़्यादा आ रहा है, तो क्या आप वाटरमेलन तरबूज का इस्तेमाल कर सकती हैं, खा सकती हैं? अगर खा सकती हैं तो किन महीन किन महीनों से खा सकती हैं और कितना क्वांटिटी में खा सकती हैं, क्या इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट और कुछ नुकसान भी है? तो डियर, आज के वीडियो में मैं आपको पूरी की पूरी जानकारी डिटेल में देने वाली हूँ, तो वीडियो को पूरा देखिएगा क्योंकि वीडियो काफ़ी नॉलेजेबल होने वाला है। हेलो फैमिली, आपका हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले बात करते हैं कि अगर आप वाटरमेलन खा रही हैं तो किन महिलाओं का को नहीं खाना चाहिए और किन महिलाओं को खाना चाहिए। तो देखिए डियर, वाटरमेलन का अगर आप इस्तेमाल ज़्यादा कर रही हैं और आपको पहले से गैस कॉन्स्टिपेशन की समस्या है तो ये हो सकता है कि ये आपको बढ़ा दे, बहुत ज़्यादा आप इसका सेवन कर रही हैं तो तो आपको बहुत ज़्यादा इसका सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि जो चीज़ का जो है फ़ायदा होता है, बेनिफिट होता है, उस चीज़ का नुकसान भी होता है, तो आपको इसका सेवन बहुत ज़्यादा नहीं करना चाहिए। दूसरी बात फ्रेंड्स कि अगर आप वाटरमेलन का इस्तेमाल कर रही हैं तो आप फ्रिज में रखा हुआ, जैसे कि आज आपने ख़रीद के लाया, उसको कट किया और कट करने के बाद चार से पाँच दिन, छः दिन उसको फ्रिज में रख के खाए जा रही हैं, खाए जा रही हैं, तो ऐसे आपको बिल्कुल नहीं करने हैं। ये ऐसे आप काम करोगे तो ये आपको नुकसान करेगा, बिल्कुल नुकसान करेगा। और फ्रेंड्स, नुकसान करने के साथ साथ ये आपको कभी फ़ायदा भी नहीं करेगा। तो मेरी एडवाइस यही है, हाईली एडवाइस है कि अगर आप वाटरमेलन लेकर आ रहे हो तो आप आज काटो, कल आज का कटा हुआ कल खा सकते हो, इसके बाद इसको नहीं खाने हैं आपको। फ्रिज में रख के बहुत ज़्यादा दिनों तक इस्तेमाल इसको नहीं करने हैं। अब बात करते हैं कि वाटरमेलन का क्या-क्या बेनिफिट है। सबसे पहले फ्रेंड्स, अगर आपका वाटरमेलन, अगर आपके अंदर एमनियोटिक फ्लूइड की कमी है या फिर आपके अंदर यानी कि पानी की कमी है या फिर आपका जो त्वचा से संबंधित कोई भी दिक्कत है उसमें भी ये फ़ायदा करेगा। इसके साथ साथ फ्रेंड्स, इसको लेने से आपका पेट भी साफ़ रहता है और आपके शिशु की भी ग्रोथ अच्छे से होती है, क्योंकि वाटरमेलन में बहुत ज़्यादा पानी होती है, बहुत ज़्यादा फाइबर होती है, जो कि आपको बेनिफिट ही देगा, इसका कोई नुकसान नहीं है। तो फ्रेंड्स, आपको वाटरमेलन लेना है। अब बात करते हैं कि वाटरमेलन आप कितना ले सकते हो, किस महीने से ले सकते हो। तो देखिए डियर, आपको वाटरमेलन प्रेगनेंसी के शुरू से ही, जब से आप प्रेग्नेंट हो जाते हो तब से आपको वाटरमेलन खाना चाहिए। बट इसकी क्वांटिटी आप जो है एक छोटी सी जो कटोरी होती है ना, उससे ज़्यादा, एक कटोरी से ज़्यादा आपको नहीं खाना है। अगर आप इसको पीसेज में करके खा रहे हो तो एक कटोरी से, एक बाउल से ज़्यादा आपको नहीं लेने हैं। अब बात करते हैं कि जो कट किया जाता है पीसेज में इसको, तो उससे मैं आपको उसकी क्वांटिटी बता देती हूँ कि दो स्लाइस से ज़्यादा आपको नहीं खाने चाहिए। अगर आप प्रेग्नेंट हो तो दो स्लाइस बहुत ज़्यादा आपको है, इससे ज़्यादा आप जो है इसको खाओगे तो ये आपको नुकसान करने लगेगा।
तो फ्रेंड्स आपको ज़्यादा नहीं खाना।
तो इस बहुत ज़्यादा आना है। अगर आप ये सोच के खाओगे कि अरे ये तो बहुत ज़्यादा बेनिफिट कर रहा है, बेनिफिट दे रहा है, इस पे चलिए हम लोग जो है खाते हैं, बहुत ज़्यादा ज़्यादा खाते हैं, तो बहुत ज़्यादा खाओगे तो डियर ये बिल्कुल आपको नुकसान करेगा। तो मेरी हाईली रिक्वेस्ट है कि आप एक दो स्लाइस से ज़्यादा ना खाएं, एक बाउल से ज़्यादा ना खाएं। और कोई भी आपके मन में सवाल हो, कोई भी आपके मन में सवाल पैदा हो रहा हो इस टॉपिक पे, तो कमेंट ज़रूर करिएगा, क्योंकि ये गर्मियों का सीज़न है, गर्मियों के सीज़न में आप सतर्क रहिएगा और सावधान रहिएगा। आई होप वीडियो अच्छा लगा होगा तो चैनल को भी ज़रूर सपोर्ट करिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you for watching.